So here is my all new twenty twenty-three K T M R C two hundred G P edition. अभी ये जो जगह है मेरे घर से लगभग आठ से दस किलोमीटर का डिस्टेंस होगा, लेकिन ये जगह एक्चुअली रोड थोड़ा सा खाली रहता है, यहाँ पे शूट करना कंफर्टेबल होगा क्योंकि पीछे जो ट्रैफिक था, बहुत ट्रैफिक था आज, तो मेन रोड से थोड़ा सा साइड के रास्ते पे आ गया हूँ मैं अभी। और देखो फ्लाइट जा रहा है, तो चलो मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको फिर से एक बार। फोर फिफ्टी वन किलोमीटर चला है अभी टोटल गाड़ी। तो चलो अभी चलते हैं service सेंटर की तरफ, आपको मैं कुछ चीज़ों के बारे में बताऊंगा अभी, तो चलो let's go. अभी इसका फर्स्ट service करने जा रहा हूँ मैं। वैसे मेरा जाने का प्लान था बारह बजे के अंदर, लेकिन अभी साढ़े तीन बज रहा है। तो पर्टिकुलरली मेरा जो गाड़ी है वो अभी साढ़े चार सौ किलोमीटर लगभग मैंने चलाया है। इन दौरान गियर जो है ना, मतलब अगर आप थर्ड या फोर्थ गियर में चल रहे हो तो अचानक से गियर अटकने का प्रॉब्लम आ रहा है। मतलब प्रॉब्लम कुछ नहीं है, शायद वो सर्विसिंग के बाद ठीक हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी ब्रेक मैंने आज थोड़ा सा नोटिस किया कि जो फ्रंट ब्रेक का बाइट है थोड़ा सा मुझे कहीं पे जाके लैग लैग कर रहा है, क्योंकि जैसे ktm का मतलब हर ktm के किसी भी गाड़ी का जो बाइट होता है ब्रेकिंग का, वो बहुत ज़बरदस्त बाइट होता है। ब्रेकिंग के मामले में ktm ten on ten है। एक्चुअली ये जो रास्ता है ना थोड़ा सा खाली रहता है as compare to main road, और ये थोड़ा सा शॉर्टकट भी है। अपने मेरे पिछले वाले व्लॉग्स नहीं देखे तो देख सकते हो, R C थ्री नाइन्टी वाले जो व्लॉग्स हैं मेरे, वहाँ पे मैंने इस रास्ते पे थोड़ा सा शूट किया था। मेरा जो फर्स्ट व्लॉग था इसी रास्ते पे शूट हुआ था बाय the way. और इसका एक मेजर इशू यही है कि रास्ता थोड़ा सा ख़राब है, लेकिन आ, बहुत ही क्राउड कम रहता है, एक चीज़। दूसरा बात कि स्पीड ब्रेकर्स बहुत है यहाँ पे। मैंने एक बार काउंट किया था, टोटल बावन स्पीड ब्रेकर्स आते हैं इस रास्ते में, तो वो चीज़ अलग है। ये देखो शुरू हो गया। तो एक तो गियर अटकने का प्रॉब्लम हो गया है, दूसरा इसका जो ब्रेकिंग है, फ्रंट ब्रेक का जो बाइट है थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे कहीं पे जाके। बाकी गाड़ी में उतना दिक्कत तो नहीं है, पहले से ज़्यादा अपराइट पोस्चर आपको मिलता है, तो कंफर्ट के मामले में पहले जनरेशन के मुकाबले तो बहुत अच्छा है भाई। सब लोग मुड़ मुड़ के देख रहे हैं, मतलब जब भी आप इस गाड़ी को लेकर निकलोगे ना, बहुत अटेंशन मिलने वाला है आपको।
R C two hundred G P edition लेने के पीछे मेरा कोई ख़ास वजह नहीं था। फ्रैंकली स्पीकिंग, जब मैंने इस गाड़ी को पहली बार देखा था इंटरनेट पे, मतलब तस्वीरों पे, उतना अच्छा मुझे नहीं लगा था दूसरे लोगों की तरह ही, क्योंकि पहले जो लुक आता था बहुत एग्रेसिव था, तो लोगों को उस लुक की आदत बन चुकी है अभी। और जो लोग rc लेते थे स्पेशली इसके लुक की वजह से लेते थे, इसके पावर, इनिशियल रिस्पॉन्स, इस वजह से लोग खरीदते थे। लेकिन अगर आप गाड़ी का लुक ही चेंज कर रहे हो और थोड़ा सा सटल एक लुक बना रहे हो तो हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आया। लेकिन जब भी मतलब जब ktm ने इस गाड़ी में एक gp edition वाला कलर थीम डाला, इस गाड़ी का जो लुक है टोटली चेंज हो गया है। क्योंकि ये जो सेक्शन है ना बहुत ही खाली खाली लगता था पहले, अभी वो प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इंजन वाइज बहुत ही इंप्रूव हो चुका है, चालीस परसेंट लार्जर एयर बॉक्स आता है इसमें। पावर फिगर्स की अगर बात करें तो पच्चीस पी एस का मैक्स पावर मिलता है at ten thousand R P M and nineteen point two newton metre का मैक्स टॉर्क मिल जाता है एट एट थाउजेंड आरपीएम। इसमें सिक्स स्पीड गियर बॉक्स लगा हुआ है जो कि बहुत ही precise and smooth gear box है। ktm ने हर एक चीज़ पे काम किया है, चाहे वो इंजन हो या फिर आपका गाड़ी का टोटल जो एरोडायनामिक्स है वहाँ पे तो बहुत अच्छा काम किया है। सामने का जो ये बबल वाइजर है ना, ये वाला, तो इसके मदद से ना बहुत अच्छा एयर बबल क्रिएट होता है और मतलब विंड ब्लास्ट जो है वो ना के बराबर लगता है। जो सस्पेंशन है वो भी डब्ल्यू पी एपेक्स की तरफ से आता है। पीछे का monoshock suspension ten step preload adjustable है, तो आप अपने वेट के हिसाब से, राइडिंग कंफर्ट के हिसाब से उसे एडजस्ट कर पाओगे। सबसे अच्छी चीज़ दिया गया है इस एडिशन के अंदर कि पीछे जो पिलियन है, पिलियन कंफर्ट बहुत ही अच्छा है आउटगोइंग मॉडल से। पहले चीज़ तो इसका सीट कंफर्ट बहुत ही ज़बरदस्त है, मतलब जो इसमें जो सीट आता है उसका टोटली मटेरियल चेंज कर दिया गया है अभी। फिट एंड फिनिश इतना अच्छा है कि अल्कंतारा लेदर का याद आ जाएगा आपको, लगेगा कि वैसे कुछ मटेरियल से सीट बना हुआ है। तो ये सारे चीज़ें किया गया है। और पीछे पिलियन के पकड़ने के लिए दोनों साइड ग्रैब रेल्स मिल जाता है। अब बात करते हैं कि इस गाड़ी को मैंने पर्टिकुलरली चूज़ क्यों किया। देखो, मेरे पास बजट था कि मैं थ्री नाइन्टी या फिर थ्री टेन ले सकूँ, बी एम डब्ल्यू या टी वी एस कोई भी उठा लो, एक ही बात है, वो तो आपको भी पता है। तो मुझे बी एम डब्ल्यू का शौक था बहुत, लेकिन एक चीज़ के लिए मैंने बी एम डब्ल्यू छोड़ दिया कि लुक उसका पूरा Apache R R R R three ten के जैसा ही है, तो उतना कुछ डिस्टिंग्विश नहीं होता लुक के मामले में एटलीस्ट। ktm के साथ ये चीज़ नहीं है। ktm का लुक हर बार एक अलग सा रहता है और उसके वजह से लोगों को मतलब थोड़ी बहुत एक यूनिकनेस मिल जाता है। पसंद आना नापसंद आना वो तो सब सब्जेक्टिव चीज़ें है। इसके लिए मैंने सोचा कि थोड़ा सा अनकॉमन और इनोवेटिव डिज़ाइन के पीछे इन्वेस्ट किया जाए। सेकेंड चीज़ की मैंने R C three ninety क्यों नहीं लिया। देखो मेरे पास R C three ninety B S three model साढ़े आठ साल से था। मैंने सोचा कि चलो R C two hundred को ट्राई करके देखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा टेस्ट आपको बदलना चाहिए। अभी आप कह सकते हो कि डिग्रेड आपने क्यों किया। देखो मेरा आगे का प्लान थोड़ा सा बड़ा है, मैं आपसे थोड़ा सा चीज़ शेयर करना चाहता हूँ। आगे एक कोई लीटर क्लास बाइक आने वाला है, तो इसके लिए मैंने सोचा कि ठीक है चलो बहुत भगा लिया बाइक, अभी थोड़ा सा सटल राइड पे सटल राइड करते हैं, थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड राइड पे ध्यान देते हैं। तो इसलिए R C two hundred मेरे ख्याल से मोर देन सफिशिएंट है इंडियन रोड कंडीशन जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे, इसके हिसाब से। मेरे इस R C two hundred के बजट में के अंदर बहुत सारे गाड़ी थे। आर वन फाइव एम आता था, उसका जो टॉप मॉडल आता है आर वन फाइव का वो वाला। हालांकि गाड़ी सेम है, we four और एम में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, कॉस्मेटिक चेंजेस के अलावा पावर फिगर्स, इंजन सब कुछ उस गाड़ी में सेम है। We four और एम की अगर बात करें तो एम को ही पकड़ लेते चलो। आर वन फाइव एम आ रहा था दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये, तो ये मुझे मिल गया two lakh fifty seven thousand, ठीक है। तो twenty five thousand rupees extra डाल के आपको पावर ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है, एक यूनिक सा लुक मिल रहा है, क्योंकि आर वन फाइव अभी देखो कॉमन हो चुका है, उसमें वहाँ से कुछ मतलब आई कैची बात नहीं रहा। इंजन अच्छा है, बहुत ही ज़बरदस्त है अपने जगह पे। आर वन फाइव बिल्कुल ठीक है, मैं किसी को डिमोटिवेट नहीं करना चाहता, लेकिन R one five R one five है, R C R C है, मतलब सबका जगह एक अलग सा फिक्स है। तो इसलिए मैंने आर वन फाइव को छोड़ दिया क्योंकि उसमें पावर कम है, उसका जो बी एच पी आता है ना उससे ज़्यादा तो इसका टॉर्क है आपको ना। तीसरी चीज़, कहीं पे जाके मुझे लगता है कि आर वन फाइव से ज़्यादा कंफर्टेबल गाड़ी है ये, ज़्यादा अपराइट है, सीट का जो कंफर्ट है वो ज़्यादा है, कुशनिंग बहुत अच्छा है, प्रीमियम क्वालिटी का मटेरियल का यूज़ किया गया है इसके अंदर, तो ये बात तो है ही। और एक चीज़ की ktm के साथ इतना सालों का रिश्ता है, तो एक मतलब लगाव सा बन गया है ktm से, फ्रैंकली स्पीकिंग, तो एक चीज़ तो है। लेकिन मेरा पहला गाड़ी यामाहा था, फेजर था मेरे पास। चौथी पॉइंट के बारे में बात करते हैं अभी, सेम डिस्प्लेसमेंट सेगमेंट में आर एस टू हंड्रेड भी आता है। तो आर एस टू हंड्रेड का सीन क्या है कि उसमें जो हार्डवेयर से मुझे मुझे पर्सनली उतना खास नहीं लगता, क्योंकि मुझे एल्यूमिनियम स्विंग आर्म चाहिए जो उसमें नहीं है, यू एस डी सस्पेंशन चाहिए जो उसमें नहीं आता, A B S and D T के अलावा, मतलब डिस्टेंस टू एम टी ये फीचर्स के अलावा ऐसा सच ऐसा सच कुछ खास अपडेट इन सालों में, इतने सालों में आर एस को लॉन्च हुए बहुत दिन हो गया है, उसमें नहीं है उस गाड़ी के अंदर, तो इसलिए मैंने आर एस को छोड़ दिया। लेकिन हालांकि वो बहुत अच्छा बाइक है, अपने प्राइस सेगमेंट के हिसाब से बहुत अच्छा पावर जनरेट करता है और बहुत ही अच्छा गाड़ी है अगर आप देखो तो। मैं यही कह रहा था कि सब अपने अपने जगह पे ठीक है, आप प्राइस ज़्यादा पे करो आपको ज़्यादा चीज़ें मिलेंगे, sim as simple as that. Number five पे आता है फुल फैट सेगमेंट के आर वन फाइव हो गया, आर एस टू हंड्रेड हो गया, आपका rc तो मेरे पास है ही, और क्या आता है, और हाँ सुजुकी जिक्सर टू फिफ्टी, तो उसमें भी सेम चीज़ें हैं। सुजुकी जिक्सर टू फिफ्टी के अंदर आपको कंपोनेंट्स हाई क्लास नहीं मिलते, बेसिक कंपोनेंट्स दे रखा है। हालांकि उसका सस्पेंशन अच्छा है, इकतालीस मिलीमीटर का टेलीस्कोपिक फॉर्क मिलता है उसमें, लेकिन यू एस डी नहीं है एक चीज़। उसमें बॉक्स टाइप का स्विंग आर्म आता है, एल्यूमिनियम स्विंग आर्म तो है नहीं उसमें। इस वजह से आ, मैंने जिक्सर टू फिफ्टी को कैंसिल किया और नेकेड स्पोर्ट्स जो स्ट्रीट फाइटर्स है उनको मैं इंक्लूड नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे नेकेड गाड़ी पसंद नहीं था उतना। और बाकी sports bike के अंदर तो ये सारे गाड़ी आते हैं इस रेंज के अराउंड। तो चलो service सेंटर भी आ चुका है यहाँ पे और देख लेते हैं कि क्या सीन है भाई।
सो, मेरा गाड़ी ऑलरेडी रैंप पे चढ़ चुका है और पीछे आप देख सकते हो पैडॉक स्टैंड लगा हुआ है service होने के लिए। तो जनरली बहुत ही सेक्सी लग रहा है पीछे से। इसका फर्स्ट service है तो basically oil, oil filter, O ring, coolant etcetera change होगा। अभी कूलेंट डल रहा है जैसे कि आप देख सकते हो। और फास्ट फ्री service के अंदर जनरली जो सारी चीज़ें चेकअप होता है, इलेक्ट्रिकल हो गया, इसका एयर प्रेशर्स हो गया एटसेट्रा चीज़ें चेक होंगे। ये देखो कूलेंट डल रहा है अभी।
फाइनली गाड़ी का service कंप्लीट हो चुका है और पूरा वॉश वॉश करके, ये देखो अभी तक पानी पानी है यहाँ पे, वॉशिंग वॉशिंग कंप्लीट करके इन्होंने दे दिया है मुझे। और ये रहा के टी एम हस्कवर्ना का service सेंटर। अभी चलाएंगे गाड़ी को, देखते हैं कि क्या क्या फ़र्क आने वाला है। रोड पे लेते हैं गाड़ी को पहले, फिर भगाएंगे। रोड पे आ गया गाड़ी अपना। वैसे ये राजरहाट रोड है, बहुत ही ख़राब हालत है रोड का, आप देख सकते हो। यहाँ पे ज़्यादा भगा नहीं सकते, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा। पहले ब्रेक चेक करते हैं, पिछले वाला ब्रेक ठीक है, फ्रंट ब्रेक का बाइट ठीक है। वाह, फ्रंट ब्रेक का लैग ख़त्म हो चुका है।
अभी गाड़ी का जो थ्रोटल रिस्पॉन्स है बहुत ही इंप्रूव हो चुका है। पहले थोड़ा सा अटक रहा था, कहीं पे जाके मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा लैग कर रहा है पावर डिलीवरी में, तो वो इशू अभी नहीं है फ़िलहाल। और बाकी थ्रोटल रिस्पॉन्स ज़बरदस्त हो चुका है। मैंने कहा था ना ये रोड ये रोड बहुत ख़तरनाक है एक्चुअली, सिर्फ सरफेस के मामले में नहीं, लोग इधर उधर करते हैं बहुत। अपना जो service है मैं सेटिस्फाइड हूँ। इनका ऐप में सारा का सारा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल रहता है, तो ऐप से भी खोल के मैं दिखा दूंगा आपको। तो चलो घर पे चलते हैं पहले और फिर आपको दिखाते हैं कि टोटल कितना खर्चा आया मेरे फर्स्ट service में, ठीक है। चलो।
So here is the bill. तो K T M R C two hundred G P edition के फर्स्ट सर्विसिंग में जो बिल आया है वो ये है। ऑयल फिल्टर लगा है एक, जिसका कीमत है sixty six point nine five rupees का, इंक्लूडिंग टैक्स मैं बता रहा हूँ। ओ रिंग लगा है five point two five rupees का। इंजन ऑयल डाला है इसमें ट्वेंटी डब्ल्यू फिफ्टी ग्रेड का, जिसका कीमत है nine seventy one point two five rupees. And Motul chain lube डाला है, क्योंकि ऑल्दो मेरे पास चेन क्लीनर चेन ल्यूब दोनों ही था, लेकिन मैं ले जाना भूल गया था साथ में उस दिन। तो मुझे जो टोटल बिल पड़ा है seventeen point five one rupees का। एंड लेबर का तो कोई चार्ज नहीं लगा क्योंकि फ्री service था वैसे भी, तो लेबर चार्ज फ्री है। अगले वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा है after first servicing of this vehicle. Video अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए दोस्तों को भी थोड़ा सा शेयर भी कर देना। तो चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में।